ये पढ़ लो ध्यान से जब भी आप आते हो, तो डूज क्या है, डोंट्स क्या है, ये सब अच्छे से पढ़ लेना क्योंकि बहुत ज़रूरी है आपके लिए, आपकी लाइफ के लिए। ऊंचे पहाड़ों पर आए तो ये तो लगा ही लो सनस्क्रीन लोशन, नहीं लगाओगे तो बंदर बन के जाओगे घर पे और लाल लाल फिर खाल हो जाएगी, फिर वो निकलेगी और दर्द होगा। भाइयों हम पहुंच चुके हैं वर्ल्ड्स highest chicham bridge पर, जिसका सी लेवल से हाइट है 13,224, world's highest chicham bridge.
और भाइयों क्या फील है यार यहाँ पे, तो भाई अलग ही फील है, बिल्कुल कोई नहीं, सुनसान बिल्कुल अलग से यार। ये प्यारे नज़ारे देखो, खाली रोड, वो इतने प्यारे ये टीले लग रहे हैं, ऐसा होता है बर्फ़ के टीले, मिट्टी के टीले हैं सारे। ये देख सकते हो भाई, ये रिवर है पूरी, तो ये बर्फ़ से जमी हुई है और धीरे धीरे पिघलते हुए पानी आगे जा रहा है। बट साइड में देखो पत्थर गिरते ही रहते हैं यहाँ पे, तो बेटर है जल्दी से जल्दी निकलो, रुकना नहीं है इधर।
हेलो गाइस, तो भाई हम निकल पड़े हैं chicham bridge के लिए और I think आज हम लोसर भी जाने वाले हैं। और क्या कहना चाहते हैं आप बताइए, आपको ये ट्रिप कैसा लग रहा है पूरा, और कमेंट में बताइए, मुझे तभी पता चल पाएगा। और भी आप ऐसे ट्रिप चाहते हो, ऐसी बड़ी बड़ी ट्रिप चाहते हो तो just let me know. And side side में हॉर्न भी बज रहा है क्योंकि बाइक वाले भी जा रहे हैं और मैं थोड़ी कार स्लो चला रहा हूँ और लेट उठा मैं आज बाय the way <laughs> क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा हुई थी, -14 डिग्री सेल्सियस था आज, तो लगा लीजिए। और वो भी मई का महीना है ये। और पर कल हाँ परसों स्नोफॉल हुई थी, तो उसकी वजह से ठंड ज़्यादा बढ़ गई है। और chicham bridge पर और ज़्यादा मिलने वाली है, लॉसर में और ज़्यादा मिलने वाली है। लॉसर में I think रुकने का स्टे नहीं होगा, वो लास्ट है क्योंकि उसके बाद कुंजम पास बंद है अभी, क्योंकि because of snowfall हो रही है तो डिले हो रहा है चीज़ें। अदरवाइज़ वो 10 मई को खुल रहा था, बट मेरा भी मन था जाने का, बट क्या कर सकते हैं, बट नेक्स्ट टाइम आएंगे। तब तक के लिए लॉसर तक घूमते हैं और आपको आगे दिखाते हैं जर्नी अपनी। चलो मिलते हैं फिर।
तो भाइयों अगर आप राइट हो जाते हो, यू टर्न ले लेते हो, तो ये चलाया की मोनेस्ट्री की तरफ, और आप सीधा जाते हो तो यहाँ से किब्बर और chicham bridge दोनों पड़ेगा। सीधा निकलना है, हमें इस तरफ नहीं जाना है, सीधा निकलना होगा किब्बर के लिए। किब्बर विलेज है, सेकंड highest विलेज है इंडिया में, और इसके बाद आपको मिलेगा chicham bridge और लोसर। तो ये वाला रास्ता पड़ेगा और हम निकल पड़े हैं इस वाले रास्ते पे, और ज़्यादा दूर नहीं है, यहाँ से सिर्फ 9 किलोमीटर है आपका chicham bridge.
ये आप सामने देख सकते हो, chicham bridge के लिए आगे सामने जा रहा हूँ, किब्बर विलेज के लिए आपको यू टर्न लेना है इस तरफ, ठीक है। तो हम जाएंगे सीधा, किब्बर नहीं जा रहे हैं, तो हम निकलते हैं chicham bridge के लिए। चलो भाई
ये देखो कितना ही प्यारा लग रहा है यार, ये सामने गांव है एक, और ये देखो भाई। चलो यार थोड़ा सा है ना हम चलो यार थोड़ा सा ना हम सनस्क्रीन लगा लेते हैं, सनस्क्रीन लोशन नहीं लगाए तो स्किन बर्न हो जाएगी। वैसे मेरा ये वाला बर्न हो गया है, पता नहीं यहाँ पे I think मैंने लगाया नहीं। और भाई ऊंचे पहाड़ों पर आए तो ये तो लगा ही लो सनस्क्रीन लोशन, नहीं लगाओगे तो बंदर बन के जाओगे घर पे और लाल लाल फिर खाल हो जाएगी, फिर वो निकलेगी और दर्द होगा। एक हफ्ते तक तो जलन होती रहती है, स्किन बर्न हो रही ना तो जलन होती है बहुत ज़्यादा। तो भाई ये पढ़ सकते हो डूज एंड डोंट्स, ठीक है। यहाँ पे स्नो लिपर्ड, रेड फॉक्स, अर्गली, ब्लू शीप और हिमालय आईबैक्स मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कूड़ा कबाड़ा कुछ नहीं करना है और ये पढ़ लो ध्यान से जब भी आप आते हो तो डूज क्या है, डोंट्स क्या है, ये सब अच्छे से पढ़ लेना क्योंकि बहुत ज़रूरी है आपके लिए, आपकी लाइफ के लिए, प्लस यहाँ के नेचर के लिए भी, दोनों के लिए, आपके लिए भी और यहाँ के लिए भी, ठीक है। तो ध्यान से पढ़ लेना पॉज करके वीडियो। और हम chicham bridge पहुँचने वाले हैं और वहाँ के आपको दिखाते हैं नज़ारे। आइए हम आ चुके हैं वर्ल्ड्स highest chicham bridge पर और ये आप देख सकते हो। तो भाइयों हम एंटर कर रहे हैं chicham bridge पर और ये आप देख सकते हो सामने फाइनली। और इस पर आपको सिर्फ एक टाइम पे एक ही व्हीकल एंटर होती है। और भाइयों क्या फील है यार यहाँ पे, मतलब बहुत टाइम से देख रहा था, फाइनली मैं यहाँ पे आ गया हूँ chicham bridge पर। वो हो फाइनली। चलो भाइयों चलते हैं उस तरफ। और चलो भाइयों पीछे हट जाओ, पहले हमें जाने दो। और यहाँ से शूट करते हैं हम गाड़ी खड़ी करके, तो अच्छे शूट करेंगे, पूरा रील वील बनाएंगे, फ़ोटो लेंगे। ये चलो यहाँ पे लगाते हैं कार और चलते हैं। यो यहाँ से नीचे से आप देख सकते हो chicham bridge. मैं थोड़ा नीचे आया थोड़ा बेटर वे व्यू देखने के लिए, दिखाने के लिए आपको। और ये पूरी खाई है नीचे, तो मैं यहाँ आगे जा नहीं सकता हूँ, आपको दिख रहा है स्लाइड है, तो मैं ये रिस्क नहीं लूँगा यहाँ पे। और भाई क्या लग रहा है यार ये। तो भाइयों हम पहुँच चुके हैं वर्ल्ड्स highest chicham bridge पर, जिसका सी लेवल से हाइट है 13,224, वर्ल्ड्स highest chicham bridge. और आपको पूरा खाई दिखाते हैं यहाँ से कैसा दिखता है भाई, मतलब आपको पूरा व्यू देखिए यार, इतना फाड़ लग रहा है यार ये, इतना ही फाड़ लग रहा है यार, क्या कहे। थोड़ा आगे जाते हैं हम, अगर खाई देख पाए तो यार, वैसे रिस्क नहीं लेना चाहिए इतना, मुझे वैसे डर लगता है ऊंचाई से। और भाई बहुत नीचे खाई है यार, मैं दिखा नहीं सकता। वो देखो भाई उधर से देख सकते हो कितना, इसलिए ही नहीं कहते वर्ल्ड्स highest chicham bridge भाई। और इतना फाड़ लग रहा है हर चीज़ यार यहाँ पे। तो भाइयों ये chicham bridge यहाँ से आपको पूरा दिखाता हूँ। सो खाई यहाँ से दिखाने वाला हूँ मैं आपको। और भाई ये हेड में से लगाई because of skin burn हो रही है। और भाई बहुत गहरा है। और ये वर्ल्ड्स highest chicham bridge है जो सी लेवल से 13,224 फीट पर है। तो ये वर्ल्ड्स highest chicham bridge है। एंड आप ये देख सकते हो यहाँ से भाई खाई, ये देखो भाई, मैं मोबाइल नहीं ले जाऊँगा बट बहुत ही गहरा है भाई, बहुत ही गहरा है और इतना प्यारा लग रहा है यार। ये देखिए यार, बहुत प्यारा लग रहा है। ये देखो भाई कितना गहरा है यहाँ से यार, नीचे बर्फ और नीचे पानी है। सो हम वर्ल्ड्स highest chicham bridge पर है और यहाँ सब अपना फ़ोटो शूट कराते हुए, और हम जा रहे हैं उस तरफ। तो उस तरफ से हम देखते हैं क्या फ़ोटोज़ या कुछ ले सकते हैं, तो कुछ अच्छा है तो वहाँ से भी ले लेंगे हम। और आगे देखते हैं क्या करना है। आगे हम losar जाएंगे तो losar में देखते हैं क्या क्या है। मतलब अब देखते कितना दूर जाने देंगे नहीं जाने देंगे ये भी नहीं पता, बट यार बर्फ़ लग नहीं रही मुझे losar तक होगी। और खुल गया होगा ना भाई कुंजम पास, मज़ा आ जाएगा भाई, मज़ा आ जाएगा। नहीं खुला होगा तो कोई बात नहीं, क्या कर सकते हैं, तो दुख तो है ही बट क्या कर सकते हैं। चलो फिर हम शूट वूट कराते हैं और निकलते निकलते आगे chicham bridge से, जो हम अभी चल रहे हैं वर्ल्ड्स highest chicham bridge पर चल रहे हैं अभी हम, और आगे मिलते हैं आपसे। चलो बाय बाय। तो भाई हम निकल गए losar के लिए। losar chicham bridge से 38 किलोमीटर है, तो वहाँ तक तो हम जाएंगे। अगर उससे आगे भाई अलाव मिल गया ना, अगर रास्ते खुल गए, बहुत मज़ा आएगा वहाँ पे कुंजम पास पे, क्योंकि बर्फ़ बहुत ऊँची ऊँची मिलने वाली है साइड पे। तो देखते हैं, चलो हम चलते हैं losar और आगे के नज़ारे आपको दिखाते हैं साथ साथ में, जैसे बदलते जाएंगे। क्या 38 किलोमीटर तो नज़ारे तो बदलेंगे भाई, क्योंकि हम बहुत कट है, तो कट का मतलब हम चढ़ाई चढ़ने वाले हैं। और तो losar ऊंची जगह पे है, कुंजम पास उससे भी ऊपर है। तो देखते हैं, चलो चलते हैं फिर भाइयों। तो जैसे chicham bridge क्रॉस करते हैं, थोड़ा सा आगे आके चीचम गांव आ जाएगा, एक विलेज। तो यहाँ पे अगर आपको स्टे करना है चीचम से थोड़ा आगे आके यहाँ स्टे कर सकते हो और losar के लिए भी जा सकते हो, ठीक है। और losar के लिए आपको यहाँ से नहीं, पीछे की तरफ से जाना पड़ेगा, यू टर्न लेना पड़ेगा आपको, ठीक है। ये गांव है चीचम गांव, तो यहाँ से तो हम जाने नहीं वाले because यहाँ से कोई रास्ता नहीं है losar के लिए। losar के लिए यू टर्न लेना पड़ेगा। सो हम बैक ले रहे हैं अभी, आपको दिखा भी देते हैं कैसे कहाँ से आपको जाना होगा। तो ये था आपका चीचम गांव और ये है आपका losar के लिए रास्ता, जहाँ से हमने यू टर्न लिया और हम चल दिए losar की तरफ। और losar से आके I think हम इस चीचम गांव में रुकेंगे, फिर यहाँ से वापस निकलेंगे। पिन वैली अभी हमने घूमा नहीं क्योंकि मैंने छोड़ दिया because of कोई और रास्ता नहीं था kaza के लिए। तो वापस जाते टाइम हम जाने वाले हैं Pin valley also. So Pin valley भी जाएंगे, फिर उसके बाद सीधा घर के लिए निकलेंगे। अगर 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 कुंजम पास बंद रहा तो, अगर अदरवाइज़ फिर पिन वैली छूट जाएगा तो हम कुंजम पास से होके निकलेंगे क्योंकि चंता लेक भी जाना है। तो let's see. भाइयों ये देखो कितना प्यारा लग रहा है यार ये। और सबसे अच्छी बात है कोई नहीं जा रहा है losar, सिर्फ मैं ही जा रहा हूँ अकेला। सब नीचे रुक गए, वहाँ से वापस जा रहे हैं, chicham bridge से ही वापस हो रहे हैं, बट losar मैं जा रहा हूँ अकेला। तो भाई अलग ही फील है, बिल्कुल कोई नहीं, सुनसान बिल्कुल अलग से यार। ये प्यारे नज़ारे देखो, खाली रोड और साइड में मैदान बिल्कुल।
भाई क्या लग रहा है, बिल्कुल वैली लग रहा है, पूरा वैली लग रहा है भाई ये। भाई यो मस्त यार, आगे जाने को मिल जाना और मज़ा आ जाएगा बस। आप व्यू देखो, मज़े लो उसके। भाई ये थोड़ा सा ना डेंजरस पैच स्टार्ट हो गया है because of यहाँ पे पत्थर गिर रहे हैं, हर जगह पत्थर गिर रहे हैं because of snowfall हुई थी तो मेल्ट हुई हो गया, मिट्टी गीली है तो ऑब्वियसली। ये देखो कितने बड़े बड़े पत्थर गिर रहे हैं भाई। पहले तो मैंने बहुत ज़्यादा देखे थे, अभी तो ये कम हुए थोड़े, बट साइड में देखो पत्थर गिरते ही रहते हैं यहाँ पे। तो बेटर है जल्दी से जल्दी निकलो, रुकना नहीं है इधर। और ये देखो भाई नीचे, चलो भाई और निकलो जल्दी जल्दी आगे, अदरवाइज ऐसे पत्थर गिरते रहेंगे, यहाँ सेफ नहीं है रुकना। आगे बढ़ते हैं हम। भाइयों ये देखो यार क्या लग रहा है यार ये भाई, डिज़ाइन अलग ही डिज़ाइन लग रहा है, बिल्कुल डिफरेंट। देखो भाई ऊपर पहाड़ देखो, नीचे देखो जहाँ नदी जा रही है ना, ये पूरा देखो भाई अलग ही डिज़ाइन बना के रखा हुआ है इन्होंने पूरा। भाई मस्त लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि कोई ड्राइंग बनाई हुई है, इतना प्यारा लग रहा है यार ये। और I think एक चीज़ और मिलने वाली है, वो मैं आगे दिखाने वाला हूँ। वो पिरामिड्स टाइप होते हैं जो बने हुए होते हैं, वो बहुत फेमस है यहाँ पे। अगर वो मुझे लग रहा है यहाँ पे ही मिलेंगे, बट यार ये देखो तब तक अलग ही लग रहा है यार ये, सच में बताऊँ बहुत प्यारा लग रहा है। साइड से अगर मैं चल रहा हूँ ना, साइड में देख रहा हूँ, इतना प्यारा लग रहा है ये। ये देखो क्या लग रहा है भाई, अलग से पिरामिड मतलब अलग नीचे से खाड़ के निकले हैं, अलग से बनाया गया है इनको, इतना प्यारा लग रहा है यार ये। और ये पूरा देखो भाई, उधर देखो, वो देखो भाई, वो भी देखो कैसा लग रहा है, मस्त भाई, अलग ही है, बिल्कुल डिफरेंट पहाड़ है भाई, कुछ भी कहो डिफरेंट पहाड़ है पूरे भाई। चलो चलते हैं भाई, पत्थर गिरेगा वरना <laughs> निकलते हैं यहाँ से। भाइयों ये देखो यार सामने देखो कितना मस्त लग रहा है। वो वहीं से मैं आया था, वो इतने प्यारे टीले लग रहे हैं, ऐसा होता है बर्फ़ के टीले, मिट्टी के टीले हैं सारे सारे मिट्टी के टीले भाई, इतने प्यारे लग रहे हैं, नुकीले की तरह बने हुए हैं बिल्कुल। तो भाई मिट्टी के टीले हट रहे भाई, हर जगह मिलेंगे यहाँ पे, हर जगह। जब आप लोसे की तरफ आओगे ना, आपको बहुत देखने को मिलने वाले हैं मिट्टी के टीले, और बहुत ही मस्त लग रहे हैं भाई।
आप लेफ्ट साइड में देख रहे हो ये है काइटो विलेज। सो ये बेसिकली लोसर से 16 किलोमीटर पहले पड़ता है। और अगर आप यहाँ रुकना चाहते हो यहाँ भी I think रुक सकते हैं। हाँ, कैंप्स है यहाँ पे, तो यहाँ पे भी आप रुक सकते हो, ठीक है। सो आगे बढ़ते हैं। तो ये विलेज में तो हम रुकने तो वाले नहीं हैं, हमें तो जाना सीधा लोसर। फिर लोसर से देखते हैं या तो यहाँ रुकेंगे या चीचम जो विलेज आपको दिखाया था ना पहले, वहाँ रुकेंगे। अब देखते क्या करना है हमें, अब तो देखते हैं। चलो भाइयों, भाई एक चीज़ और है, अगर आप है ना ऑफ सीज़न में आ रहे हो लोसर तो है ना हर चीज़ें बंद मिलेगी आपको, सारे ढाबे। अभी यहाँ पे एक ढाबा था, उससे पहले भी आपने बहुत देखोगे मेरे ब्लॉग्स में, पहले बहुत जगह बंद है चीज़ें, because of अभी ऑफ सीज़न है तो यहाँ पे आपको चांसेस बहुत ही कम है कि आपको ढाबे खुले हुए मिलेगा। और ऐसी जगह मिलेगा बिल्कुल मेन प्लेस पे, जैसे हो गया kaza, ठीक है, ऐसे ऐसे जगह मिलेंगे। अदरवाइज आप लोसर की तरफ आओ तो बिल्कुल भी एक ढाबा आपको नहीं मिलने वाला खुला वाला, खुले हुए। अगर आप ऑफ सीज़न में आते हो, ऑफ सीज़न मतलब 15 मई से पहले आते हो, 15 मई के बाद धीरे धीरे खुलना स्टार्ट होते हैं, क्योंकि तभी क्योंकि बच्चों की छुट्टी पड़ती है, लोग आना स्टार्ट होते हैं, तो ये भी इनका भी सीज़न स्टार्ट होता है तो ये भी खोल लेते हैं। बट सीज़न जब तक ऑफ रहता है तब तक सब ऑफ रहता है। तो बी प्रिपेयर, अगर आप ऑफ सीज़न में आ रहे हो तो खुद से प्रिपेयर होके आओ, खुद का भी खाना लेके आओ। ये नहीं कि यहाँ पे डिपेंड होकर आओ कि हाँ मिल जाएगा सब, not compulsory, ठीक है। तो खुद का भी खाना लेके आना अगर आप ऑफ सीज़न में आते हो। भाइयों ये देख सकते हो, ये स्पीति रिवर है और ये ब्रिज है लकड़ी का, जहाँ से मैंने अभी क्रॉस किया है। तो ये देख सकते हो पूरा पानी अभी जमा हुआ है, धीरे धीरे पिघल रहा है अभी, क्योंकि गर्मी आनी स्टार्ट हो रही है। और ये देख सकते हो भाई, ये रिवर है पूरी, तो ये बर्फ़ से जमी हुई है और धीरे धीरे पिघलते हुए पानी आगे जा रहा है। भाई मस्त लग रहा है। और ये मेरी धन्नो, तो हम चलते आगे, हम पहुंच गए हैं losar valley, वो रहा सामने losar valley और losar village सॉरी। और आगे देखते हैं कहाँ तक जाने देते हैं, तो वहाँ तक हम जाएंगे। चलो चलते हैं भाई।
आगे मिलते हैं आपसे। तो भाइयों हम losar village तो पहुंच चुके हैं और अभी हम आगे जा रहे हैं। अभी तो रास्ता साफ दिख रहा है, तो देखते हैं कहाँ तक हम जा पाते हैं और आगे हम कुंजुम पास क्रॉस कर पाएंगे या चंता लेक तक जा पाएंगे, ये तो आपको अगली वीडियो में पता चलेगा। तब तक के लिए बने रहिए एंड वीडियो पसंद आया है तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो and hit the bell icon. ऐसे ही वीडियोस आपको मिलते रहेंगे एंड फिर से मिलेंगे। Bye bye.